भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में एनडीए गठबंधन सबसे बड़े गठबंधन के रूप में उभर रहा है। उसने 209 सीटें जीत ली हैं और इक्यासी पर बढ़त बनाए हुए है। उसका तीसरी बार सत्ता में आना निश्चित लग रहा है। उधर विपक्षी गठबंधन आईएनडीआई 135 सीटें जीतकर निन्यानवे पर आगे चल रहा है। अन्य ने 14 सीटें जीत ली हैं और पांच पर आगे हैं। सभी पार्टियों के रुझान इस प्रकार हैं। भाजपा ने एक सीटें जीती हैं और तिरासी पर आगे चल रही है। कांग्रेस ने बासठ सीटें जीती हैं और सैंतीस पर आगे चल रही है। मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी ने चार सीटें जीती हैं और शून्य पर आगे है। आम आदमी पार्टी ने तीन सीटें जीती हैं। जनता दल सेक्युलर ने दो सीटें जीती हैं। समाजवादी पार्टी ने 24 सीटें जीती हैं। तृणमूल कांग्रेस ने 15, डीएमके ने पांच, जेडीपी ने चार, जनता दल यूनाइटेड ने छह, शिवसेना यूबीटी ने चार, शिवसेना ने दो, एलजेपी आरबी ने दो और एनसीपी एसपी ने एक सीट जीती है। उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा सीटों में 55 के परिणाम आ गए हैं। समाजवादी पार्टी और भाजपा के बीच कांटे की टक्कर है। भाजपा ने 24 और समाजवादी पार्टी ने 23 सीटें जीत ली हैं। कांग्रेस ने चार, राष्ट्रीय लोकदल और आजाद समाजवादी पार्टी कांशीराम तथा अपना दल सोनेलाल ने एक एक सीट जीत ली है। फिलहाल भाजपा 10 सीटों, समाजवादी पार्टी 14, कांग्रेस दो और राष्ट्रीय लोकदल एक सीट पर आगे है। दिल्ली में भाजपा ने तीन सीटें जीत ली हैं और चार पर आगे है। पंजाब की सभी तेरह सीटों के परिणाम घोषित हो गए हैं। कांग्रेस ने सात, आम आदमी पार्टी ने तीन, शिरोमणि अकाली दल ने एक और निर्दलीय उम्मीदवारों ने दो सीटें जीती हैं। हरियाणा की दस सीटों में से तीन सीटें कांग्रेस ने जीत ली हैं और दो पर आगे चल रही है। भाजपा ने एक सीट जीती है और चार पर बढ़त बनाए हुए है। चंडीगढ़ की एकमात्र लोकसभा सीट पर कांग्रेस उम्मीदवार ने विजय हासिल की है। जम्मू कश्मीर में सभी पांच सीटों के परिणाम आ गए हैं। भाजपा ने दो, नेशनल कॉन्फ्रेंस ने दो और निर्दलीय उम्मीदवार ने एक सीट जीती है। लद्दाख की एकमात्र।